हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका हाइड्रोकार्बन के अगले लेक्चर में। बेटा आज हम मेथड ऑफ प्रिपरेशन, एमओपी का फुल फॉर्म मेथड ऑफ प्रिपरेशन होता है ना, मेथड ऑफ प्रिपरेशन को आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं, पार्ट टू है ये। अल्केन्स की मेथड ऑफ प्रिपरेशन अभी बची हुई है, वो कवर कर रहे हैं, ठीक। तो बेटा कहानी कहां से स्टार्ट होती है, पहली वाली हम पढ़ चुके हैं। फर्स्ट नंबर की मेथड ऑफ प्रिपरेशन थी hydrogenation of alkenes and alkynes, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं वुर्ट्ज रिएक्शन की, सेकंड नंबर पे। वुर्ट्ज रिएक्शन में क्या होता है बेटा, आपको अल्काइल हैलाइड दिया जाता है और उससे हम अल्केन्स बनाते हैं। कैसे बनाते हैं ध्यान से देखना जरा। मेरे पास अल्काइल हैलाइड है बेटा आर एक्स, ठीक है। इस आर एक्स की रिएक्शन हम करवाते हैं। रिएजेंट यहां क्या होता है, सोडियम लेते हैं। यहां रिएजेंट क्या लेते हैं, sodium, Na, Na in presence of बेटा dry ether, Na in presence of dry ether, ether solvent की तरह काम करता है और ड्राई कंडीशन हम इसलिए लेते हैं ताकि अल्केन बने। अगर मॉइस्ट कंडीशन ले लिया तो कुछ और भी बन सकता है, है ना, एल्कोहल वगैरह भी बन सकता है। तो Na ड्राई ईथर हमने लिया है। क्या करना है आपको, मैं आपको तरीका बता रहा हूं किस तरीके से आपको आंसर करना है। आर एक्स के बेटा दो मोल यूज होते हैं, ठीक है। कितने मोल यूज होते हैं बेटा, आर एक्स के दो मोल यूज होते हैं। और दो मोल में आपको क्या करना है, इस बॉन्ड को ब्रेक करना है, ठीक है। और कैसे ब्रेक करना, बीच से ब्रेक करना है। बीच से ब्रेक करने का मतलब कौन सा बॉन्ड ब्रेकिंग है बेटा, ये होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग है। क्या बोलेंगे इसको, होमोलिटिक बॉन्ड फिजन। जीओसी में बताया था ना मैंने आपको, हेटेरोलिटिक होमोलिटिक का आइडिया है आपको, है ना। होमोलिटिक बॉन्ड फिजन आपको करना है। तो बॉन्ड को जब आप ब्रेक करोगे, बॉन्ड को जब आप ब्रेक करोगे तो कैसा दिखेगा देखो। इसको ब्रेक किया तो क्या बनेगा, आर रेडिकल बनेगा और एक्स रेडिकल बनेगा, ऐसा बनेगा। और इसके कितने मोल लेने हैं, दो मोल लेने हैं, तो दो आर रेडिकल और दो एक्स रेडिकल बनेंगे। अब यहां पर आर रेडिकल को आपको देखना है बस, है ना, इसके बारे में टेंशन नहीं लेनी। आर रेडिकल देखो कितने आर रेडिकल हैं, दो, तो दो आर रेडिकल आपस में कंबाइन होके क्या बना लेंगे, आर आर बना लेंगे, इस तरीके से। तो दो आर रेडिकल आपस में कंबाइन होके क्या बना लेंगे बेटा, आर आर बना लेंगे, मतलब अल्केन बन गया। इसका मतलब थोड़ा सा ध्यान दो, आर एक्स में जितने कार्बन होंगे उसके डबल कार्बन होंगे आर आर में। क्यों, कपलिंग हो रहा है ना एक तरीके से, कपल तो आप जानते ही हो, है ना। तो कपलिंग हो रही है यहां पर, मतलब आर रेडिकल अपने ही दूसरे आर रेडिकल से कंबाइन होकर क्या बना रहा है, आर आर बना रहा है। क्या बना रहा है, आर आर बना रहा है। इसका मतलब जितने कार्बन यहां होंगे उसके डबल कार्बन यहां पर होंगे। तो आपको इसका आंसर क्या लिखना है फाइनल, आर एक्स से क्या बनेगा, आर आर बनेगा, ठीक है। कैसे क्वेश्चन करना है ये तरीका है, इस तरीके को हम बोलते हैं डायरेक्ट मेथड। जो आप वन स्टेप आंसर करते हो ना, डायरेक्ट मेथड, जिसको मैं लिखता हूं डीएम, ठीक है। इसको क्या लिखता हूं मैं, DM. Direct method हम लगा रहे हैं सीधे आंसर निकालने के लिए। बॉन्ड ब्रेक करो रेडिकली और दो कार्बन के रेडिकल आपस में जोड़ दो, है ना। समझ गए बात को? चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक, अब देखो बेटा इसकी मैकेनिज्म। एक तो तरीका आपका डायरेक्ट मेथड होता है, क्वेश्चन तो आपको डायरेक्ट ही करना है। मैकेनिज्म भी समझते हैं कि किस प्रोसेस के थ्रू ऐसा हो रहा है। तो बेटा मैकेनिज्म इसकी वैसे तो दो होती हैं, एक फ्री रेडिकल और एक आयनिक, लेकिन हम जो फोकस करते हैं वो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म पे करते हैं ना। क्या होता है, सोडियम को जब हीट करा दो तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन निकाल देगा। क्या बना लेगा, Na प्लस और इलेक्ट्रॉन निकाल देगा। ठीक है, हीट करने पर ऐसा होता है। और ये जो आर एक्स है ये होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेक करता है अपना। कैसा करता है, होमोलिटिक, मतलब बीच से ब्रेक करता है। तो कैसा दिखेगा, आर रेडिकल दिखेगा और एक्स रेडिकल दिखेगा। और ये एक्स रेडिकल क्या करेगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन ले लेगा, क्या बना लेगा, एक्स माइनस, और ये एक्स माइनस क्या करेगा, Na प्लस से कंबाइन होकर ये जो Na प्लस बना ये NaX बना लेगा इधर। ठीक, अब ये जो आर रेडिकल है इसका कॉम्बिनेशन होगा और डिस्प्रोपोर्शनेशन भी हो सकता है। अब ये कैसे पता चलेगा, यहां आर रेडिकल कॉम्बिनेशन भी कर सकता है, डिस्प्रोपोर्शनेशन भी कर सकता है। मैं एग्जाम्पल के लिए यहां आर रेडिकल ले लेता हूं C H three C H two radical समझाने के लिए, है ना। मैंने ऐसा ले लिया C H three C H two radical, मतलब यहां मैंने अल्काइल हैलाइड ली C H three C H two X, तो आर रेडिकल क्या बनेगा बेटा, C H three C H two radical बनेगा। क्लियर है। अब ये जो C H three C H two radical बना, ये अपने दूसरे मोल के साथ, क्योंकि दो मोल लेते हो ना आप, तो अपने दूसरे मोल के साथ, दूसरा मोल कैसे लिख लो, इसका मिरर इमेज लिख लो। आप ये समझो कि इसको मैं मिरर में देख रहा हूं, ध्यान से इसको समझो मिरर में देख रहा हूं, तो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। अब इस रेडिकल से इस रेडिकल को ज्वाइन करा दो, ज्वाइन कराओ जरा, दोनों रेडिकल आपस में ज्वाइन होंगे, क्या बनेगा, C H three C H two C H two और सी एच थ्री। इसको बोलते हैं कॉम्बिनेशन। क्या नाम है इसका, कॉम्बिनेशन। सिंपल सी बात है ना बेटा, दो आर रेडिकल जुड़ रहे हैं ना, दो आर रेडिकल जुड़ रहे हैं मतलब कॉम्बिनेशन है। ठीक, एक डिस्प्रोपोर्शनेशन भी हो सकता है इसमें, कैसे देखो, C H three C H two radical, एक मोल को ऐसे लिखो और बेटा दूसरे मोल को ऐसे लिखो H C H two C H two और यहां क्या आएगा, रेडिकल। ठीक, आप क्या करोगे, बॉन्ड ब्रेकिंग करोगे। कैसे, ध्यान से देखना, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाए, अगर ये बॉन्ड ब्रेक हो जाए तो क्या होगा, एच रेडिकल बनेगा और सी एच टू रेडिकल बनेगा। ये वाला इससे कंबाइन हो जाएगा और ये वाला इससे कंबाइन हो जाएगा। तो कैसा दिखेगा आपको ध्यान से देखना, अब आपको ऐसा दिखेगा, ये दिखेगा सी एच थ्री, इसने क्या किया, एच ले लिया तो सी एच थ्री बन गया, प्लस इसने क्या करा, बॉन्ड बना लिया तो C H two double bond C H two बन गया। मतलब वुर्ट्ज रिएक्शन में कॉम्बिनेशन भी हो सकता है और डिस्प्रोपोर्शनेशन भी हो सकता है। अब ये कॉम्बिनेशन कब और डिस्प्रोपोर्शनेशन कब फेवर होता है, ध्यान रखना। अगर तुम्हारी अल्काइल हैलाइड वन डिग्री और टू डिग्री है तो कॉम्बिनेशन वाला मेजर होता है, और अगर अल्काइल हैलाइड थ्री डिग्री है तो डिस्प्रोपोर्शनेशन मेजर होता है। क्यों? स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से दोनों रेडिकल आपस में जुड़ नहीं पाते आसानी से, है ना। तो ये ध्यान रखना, अगर तुम्हारी अल्काइल हैलाइड, वैसे देखो होता दोनों चीजें तीनों अल्काइल हैलाइड में, क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनना, वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री, तीनों आर एक्स आ जाएं तो कॉम्बिनेशन भी होना है और डिस्प्रोपोर्शनेशन भी होना है, दोनों होने। वन डिग्री टू डिग्री में कॉम्बिनेशन मेजर, थ्री डिग्री में डिस्प्रोपोर्शनेशन मेजर। इस बात को मैं लिख देता हूं, पहले आप ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ लो, है ना, इसी से रिलेटेड पॉइंट है। क्या रिएक्टिविटी अगर पूछ ले आपसे, क्या रिएक्टिविटी अगर पूछ ले कि बताओ कौन सी तेज रिएक्शन हो रही है, रिएक्टिविटी के बारे में पूछ ले, स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगी तो रिएक्टिविटी ज्यादा होगी, क्यों? रेडिकल की कपलिंग होनी है, कॉम्बिनेशन होना है, है ना। रिएक्टिविटी इंट्रामोलिकुलर की ज्यादा होती है इंटरमोलिकुलर। अब ये क्या होता है बेटा, इंट्रामोलिकुलर का मतलब होता है विद इन द मॉलिक्यूल। क्या मतलब होता है? With in the molecule. Molecule के अंदर ही अगर हो रहा है ऐसा, अभी तो एग्जाम्पल में ऐसा नहीं हो रहा है, इधर जो मैं समझा रहा हूं, आगे आपको ऐसा क्वेश्चन दे सकते हैं कि एक ही मॉलिक्यूल के अंदर दो हैलाइड आ जाएं तो उसमें फिर हमें इंट्रा बनाना पड़ेगा, ध्यान रखना। तो रिएक्टिविटी इंट्रा की ज्यादा होती है किससे? इंटर से। रिएक्टिविटी किसकी ज्यादा होती है? इंट्रा की ज्यादा होती है किससे? इंटर से, ठीक है। यूजुअली ऐसा होता है, लेकिन एक आध जगह ऐसा भी होता है कि इंट्रा की कम हो जाती है इंटर से, वहां पे हम प्रोडक्ट से देखेंगे, जो कि मैं आगे बताऊंगा आपको, है ना। तो यूजुअली इंट्रा की ज्यादा होती है इंटर से, और रिएक्टिविटी स्टेरिक हिंड्रेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। स्टेरिक हिंड्रेंस का मतलब क्या है? अगर मैं आपसे बोलूं वन डिग्री आर एक्स, तो इसकी रिएक्टिविटी क्या होगी? ज्यादा। टू डिग्री आर एक्स, क्यों? जितनी डिग्री बढ़ती है उतनी स्टेरिक हिंड्रेंस बढ़ती है ना, क्योंकि नंबर ऑफ कार्बन बढ़ते हैं तो स्टेरिक हिंड्रेंस बढ़ती है। थ्री डिग्री आर एक्स, दिख रहा है आपको ये? हम्म। तो one degree R X, two degree R X, three degree R X में इसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होगी वन डिग्री की, और थ्री डिग्री की कम होगी। अगर मान लो अल्काइल ग्रुप सेम है, आर वाला सेम है, हेलोजन चेंज हो रहे हैं, तो मुझे एक बात बताओ कौन सा अच्छा रिएक्ट करेगा? जो आसानी से टूट जाएगा। क्यों? बॉन्ड ब्रेक होना है ना। अगर मैं यहां फ्लोरीन ले लूं, क्लोरीन ले लूं, ब्रोमीन ले लूं, आयोडीन ले लूं, कौन सा बॉन्ड आसानी से टूटेगा? जिसमें साइज डिफरेंस ज्यादा होगा। कार्बन किस पीरियड का है? सेकंड पीरियड का, ठीक है। फ्लोरीन किस पीरियड का है? सेकंड पीरियड का। बॉन्डिंग अच्छी होगी। नीचे की तरफ आओगे तो साइज बढ़ता जाएगा, बॉन्डिंग वीक होती जाएगी। क्यों? कार्बन तो सेकंड पीरियड का ही है ना। इसलिए आप रिएक्टिविटी कैसे कंपेयर कराओगे अगर आर आपका सेम है तो?
इसकी ज्यादा होगी, क्यों? आसानी से बॉन्ड टूट जाएगा आर आई वाला, है ना। ये आसानी से बॉन्ड नहीं टूटेगा, ये बॉन्ड बहुत अच्छा है, ये बॉन्ड बहुत बेकार है, ठीक है, आसानी से टूट जाएगा, ठीक। अब मैं आपको वो बता रहा था कॉम्बिनेशन वाली चीजें, वो लिख देता हूं। अच्छा इसको नोट तो कर लो पहले, आराम से पॉज करके नोट कर लो, ठीक है। अब मैं आपसे क्या बोल रहा था, अगर आपका वन डिग्री आर एक्स हुआ, ठीक है, और टू डिग्री हुआ, वन डिग्री टू डिग्री, और क्या हुआ, थ्री डिग्री आर एक्स हुआ, ये तो खैर एक में ही लिख दिया मैंने, और ये अलग है ऐसा। तो दो प्रोडक्ट तो बनने ही है, कॉम्बिनेशन वाला भी बनना है <clears throat> प्लस डिस्प्रपोर्शनेशन भी बनना है। यहां भी दोनों बनने हैं, कॉम्बिनेशन भी बनना है प्लस क्या बनना है, डिस्प्रपोर्शनेशन भी बनना है। बनते बेटा दोनों है ना, डिस्प्रपोर्शनेशन, ठीक है। अब अगर वन डिग्री टू डिग्री है तो कॉम्बिनेशन मेजर बोलते हैं और डिस्प्रपोर्शनेशन माइनर बोलते हैं। ऑर्गेनिक में से मेजर माइनर वाला भी खेल होता है, मेजर मतलब ज्यादा कंटेंट किसका बन रहा है, और इसमें ये माइनर होता है और डिस्प्रपोर्शनेशन मेजर होता है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये ध्यान रखना, one degree R X, two degree R X में कॉम्बिनेशन मेजर और थ्री डिग्री आर एक्स में डिस्प्रपोर्शनेशन मेजर होता है। जैसे वन डिग्री आर एक्स अगर मैं एक बनाऊं आपके सामने, तो ये मैंने ले लिया one degree R X, two degree बनाऊं तो ये ले लिया, थ्री डिग्री बनाऊं तो ये ले लिया, ऐसा। तो इन सभी की वुर्ट्ज रिएक्शन कराओगे तो इनमें क्या होगा, इनमें कपलिंग वाला मेजर होगा इनमें, और इसमें कौन सा होगा, डिस्प्रपोर्शनेशन वाला मेजर होगा। बनाना आपको आता ही है कैसे बनाना है ना, समझ गए ना बात को। तो आप क्या करोगे, बॉन्ड ब्रेक करोगे, रेडिकल बनाओगे और आपस में ज्वाइन करा दोगे, है ना। बॉन्ड ब्रेक करोगे, रेडिकल बनाओगे, आपस में ज्वाइन करा दोगे। बॉन्ड ब्रेक करोगे, रेडिकल बनाओगे, यहां ज्वाइन मत कराना, क्यों, इसका डिस्प्रपोर्शनेशन वाला करना पड़ेगा आपको मेजर, ठीक है। डिस्प्रपोर्शनेशन वाला मेजर कैसे बनाओगे, मैं एक बार बता देता हूं लिख के। एक रेडिकल ऐसा बना लो और इसका जो रेडिकल है वो आप ऐसा बनाओगे, लेकिन इसका एच बाहर करके इस बॉन्ड को होमोलिटिक ब्रेक कराओगे, ऐसा। ये इससे कंबाइन कराओगे, ये इससे कंबाइन कराओगे, ठीक है। तो इसका जो डिस्प्रपोर्शनेशन वाला बनेगा वो ऐसा बनेगा, इसको मैं ऐसे लिख देता हूं, है ना। डबल बॉन्ड यहां आएगा ना इन दोनों के बीच में, तो ऐसे लिख सकता हूं मैं। तो इसका ये मेजर होगा, इसका मेजर बनाना है तो क्या करोगे, रेडिकल ऐसा बनाओगे और ऐसा ही दूसरा रेडिकल लिख के कंबाइन करा दोगे, ये आ जाएगा। इसमें क्या करोगे, रेडिकल बनाओगे और ऐसा ही दूसरा रेडिकल लिख के कंबाइन करा दोगे तो ये मेजर आ जाएगा, ठीक है। बाकी इसमें भी डिस्प्रपोर्शनेशन हो सकता है, इसमें भी डिस्प्रपोर्शनेशन हो सकता है और इसमें कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। मैंने मेजर लिखे हैं ये, है ना, ऐसा होता है। समझ गए बात को, आगे बढ़े, क्लियर है ना। बॉन्ड ब्रेक करो, रेडिकल बनाओ और ऐसा एक और लिख लो, दो मोल होता है, है ना, ठीक है। आगे बढ़ रहा हूं मैं।
टाइप ऑफ वुर्ट्ज रिएक्शन देख लेते हैं। दो टाइप की वुर्ट्ज रिएक्शन होती है। सिंपल हैलाइड अगर आपको दे दे और मिक्स्ड हैलाइड दे दे। सिंपल हैलाइड जैसे सिंपल आर एक्स एक ही दे दिया आपको, ठीक है, इसकी वुर्ट्ज रिएक्शन करानी है तो बहुत आसान है। Na in presence of dry ether, क्या करोगे आप, इस बॉन्ड को ब्रेक करोगे आर एक्स को। कैसे ब्रेक करोगे, यहां से ब्रेक कर दो ऐसे बीच से, दो रेडिकल बनेंगे। आपको क्या करना है, आर रेडिकल बनाना है और एक्स रेडिकल तो बनेगा लेकिन इसके बारे में टेंशन नहीं लेना। और ऐसा ही आर रेडिकल अपने दूसरे आर रेडिकल से कंबाइन होके क्या बना लेगा, आर आर बना लेगा। सिंपल है बिल्कुल, कॉम्बिनेशन ही तो कराना है आपको रेडिकल बना के, है ना। अगर मिक्स्ड हैलाइड दे दी, मान लो एक आर वन एक्स दे दिया और एक आर टू एक्स दे दिया, ठीक है, और इसकी रिएक्शन करा रहे हो आप किसके साथ, इसकी रिएक्शन करा रहे हो एन ए ड्राई ईथर के साथ, ठीक है। तो इसमें टोटल तीन प्रोडक्ट बनाओगे आप कॉम्बिनेशन वाले। क्या क्या देखो, आर वन एक्स को ब्रेक करोगे बीच से रेडिकल रेडिकल, और बेटा आर टू एक्स को भी तो ब्रेक करोगे, यस, ये क्या बना लेगा आर वन रेडिकल और ये क्या बना लेगा आर टू रेडिकल, बाकी एक्स रेडिकल तो बनेगा ही, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, यहां तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, क्या क्या, आर वन रेडिकल अपने ही आर वन रेडिकल से कंबाइन होकर बना ले आर वन आर वन, ठीक है, आर टू रेडिकल अपने ही आर टू रेडिकल से कंबाइन होकर बना ले आर टू आर टू, ठीक है, और आर वन रेडिकल अपने ही, सॉरी दूसरे आर टू रेडिकल से कंबाइन होकर बना ले आर वन आर टू। देखो तो तीन प्रोडक्ट यहां बन सकते हैं, सिंपल सा है। इसका एक रेडिकल बनेगा आर वन का, आर टू का एक रेडिकल बनेगा। अब क्या होगा, आर वन का रेडिकल अपने ही आर वन के रेडिकल से कंबाइन हो जाए, आर टू का रेडिकल अपने ही आर टू रेडिकल से कंबाइन हो जाए, या क्रॉस में कंबाइन हो जाए, आर वन आर टू से भी तो कंबाइन हो सकता है, है ना। तो ये तीन पॉसिबिलिटीज यहां होती हैं। ये सिंपल हैलाइड का हो गया, ये मिक्स्ड हैलाइड का हो गया, ठीक है। चलें आगे, very good. Intramolecular Wurtz reaction कैसे होगी, ध्यान से देखना। इसमें आपके सामने क्या क्या हो सकती है, वन कॉमा टू डाई हैलाइड आपको दे सकते हैं, वन कॉमा टू डाई हैलाइड की अलग टाइप से होती है, और वन थ्री डाई हैलाइड दे दें, one three one four, one three दे दें, वन फोर दे दें, वन फाइव दे दें, एंड सो ऑन, ठीक है। ये दे दें तो इसमें अलग टाइप से होती है ना। मैं आपको बता देता हूं कैसे करना है, ध्यान से देखना, बहुत सिंपल रिएक्शन है। वन टू डाई हैलाइड का मतलब क्या है, जैसे एक कार्बन ये लगा, यहां पर हेलोजन लगा है, दूसरा कार्बन लगा, यहां पर हेलोजन लगा है, ठीक है, और यहां पर कुछ और चीजें लगी होंगी, कोई एटम या कोई मॉलिक्यूल वगैरह आगे भी कंटिन्यू होगा। मतलब अगर मैं इसको वन बोलूं तो इसके पास वाले को टू बोल दूंगा, कोई आईयूपीएसी नंबरिंग नहीं है, ऐसे ही बस वन टू बोल सकते हो। अगर एक को वन बोलोगे तो दूसरे को टू बोल देना, ठीक है। तो वन पर और टू पर हेलोजन लगा है, कैसे करोगे, बहुत आसान है। ये बॉन्ड तोड़ना है रेडिकल रेडिकल, ये बॉन्ड तोड़ना है रेडिकल रेडिकल, और ये वाला रेडिकल इससे कंबाइन करवा देंगे तो कैसा दिखेगा देखो, कैसा दिखेगा? बीच में वन टू पर क्या आ जाएगा? डबल। ये तो बेटा ध्यान से सुनना, हम पढ़ तो रहे थे अल्केन लेकिन बन गए अल्कीन। मतलब वुर्ट्ज रिएक्शन वैसे तो हम अल्केन बनाने के लिए यूज करते हैं, लेकिन अल्कीन भी बनाया जा सकता है। देखो ऐसे अगर वन टू ले लिया तो अल्कीन बनेगा, ध्यान रखना, ये बहुत सिंपल सिंपल चीजें हैं लेकिन अच्छी हैं। अगर मान लो मैंने वन थ्री ले लिया, वैसे ही वन फोर वन फाइव का भी होगा। अगर मैंने वन थ्री ले लिया इस तरीके से, वन थ्री में क्या होगा देखो, वन थ्री में क्या होगा देखो, ये बॉन्ड तोड़ा रेडिकल रेडिकल, ये बॉन्ड तोड़ा रेडिकल रेडिकल। अच्छा इसको वन थ्री बोला क्यों? इस कार्बन को वन बोलूँगा तो ये टू और ये थ्री हो जाएगा। भाई किसी को भी वन बोल दो फिर उसके आगे चलते जाओ दूसरे वाले हैलाइड तक, है ना। तो ये वन लिखा, ये टू, ये थ्री, तो ये दो रेडिकल आपस में कंबाइन करवा दोगे ना, तो ये दो रेडिकल आपस में कंबाइन करवा दो, इसका इससे कॉम्बिनेशन कराओगे रिंग बन जाएगी, सही ना। क्यों? ये इससे जोड़ोगे तो रिंग बन जाएगी ना, तो रिंग कैसे बनेगी देखना। मैं यहां पर भी एच ले लेता हूं, अच्छा लगेगा थोड़ा सा, एच ले लेता हूं यहां, है ना। तो ये इससे रिंग बना लेगा ऐसी साइक्लोप्रोपेन की, देखो ना, ये इससे जुड़ेगा बेटा, रिंग बनेगी। वन टू में रिंग नहीं बनेगी, क्यों? उसमें तो एडजेसेंट है तो डबल बॉन्ड बन जाएगा, पाई आ जाएगा। यहां पर इसका बॉन्ड इससे बनेगा तो एक दो तीन मेंबर रिंग बन गई, है ना। तो ये क्या बन गया? साइक्लो अल्केन बन गया। अब ध्यान से सुनना, पढ़ तो रहे थे हम वुर्ट्ज रिएक्शन अल्केन में, यहां साइक्लो अल्केन बन गया। मतलब वुर्ट्ज रिएक्शन से बेटा अल्केन तो बना ही सकते हो, अल्कीन और साइक्लो अल्केन भी बना सकते हो। अल्कीन कब बनेगा? जब एडजेसेंट पे दो हेलोजन होंगे, और साइक्लो अल्केन कब बनेगा? जब वन थ्री या उसके आगे चलोगे आप, वन थ्री के बाद one four, one five, one six, इन सब में आपका साइक्लिक कंपाउंड बनेगा, साइक्लो अल्केन बनेगा। क्लियर है? लेकिन वैसे ये रिएक्शन किसके लिए बनाई गई थी? Useful for the preparation of symmetrical alkane. Symmetrical alkane के लिए ये यूजफुल होती है, ध्यान रखना। सिमेट्रिकल अल्केन क्या होगी? ऐसी अल्केन जिसमें सिमेट्री दिख जाए। आप तो ऐसे सोच लो कि पीओएस ढूंढना है, ठीक है। तो ऐसी अल्केन जिसमें सिमेट्री हो, या ऐसा बोल सकते हो इवन नंबर ऑफ कार्बन की अल्केन बनाने के लिए यूज करते हैं इसको, सही बात है ना। कैसे? ये एक तरीके से कपलिंग रिएक्शन है। मान लो मेरे पास कोई अल्केन है जिसमें दो कार्बन है, तो कॉम्बिनेशन होगा दो प्लस दो तो चार कार्बन आएंगे प्रोडक्ट में। अगर मेरे पास तीन कार्बन की अल्केन है तो इसका कॉम्बिनेशन होगा तब भी तो इवन ही आएगा बेटा। इवन में इवन ऐड करो तो इवन तो आता ही है, सिंपल मैथ्स। ऑड में ऑड ऐड करोगे तब भी तो इवन आता है, ठीक है। तो दो कार्बन की होगी तो दो कार्बन की दो कार्बन से कंबाइन होकर चार का बना लेगा, तीन कार्बन की होगी तो छह का बना लेगा। मतलब इवन नंबर के लिए यूज करते हैं इसको, ठीक है। इवन नंबर के अल्केन के लिए यूज किया जाता है, या सिमेट्रिकल अल्केन बोलो ज्यादा बेटर है। चलें आगे, नोट कर लो फिर इसी बात पे। वेरी गुड।
अब बेटा प्रैक्टिस कर लेते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आपको कैसे करने हैं उसका तरीका होता है। मैकेनिज्म आपने सारी समझ ली, कॉन्सेप्ट सारे सीख लिए आपने वुर्ट्ज रिएक्शन के, बहुत आसान रिएक्शन है। क्या करना देखो, मैं, मैं करके बता रहा हूं, आप समझ जाओगे। देखो दो अलग-अलग हैलाइड हैं तो क्या होगा, मिक्स्ड हैलाइड वाला है तो नंबर ऑफ प्रोडक्ट यहां बनेंगे। कैसे देखो, इसको बॉन्ड ब्रेक करो बीच से, रेडिकल रेडिकल, इसका बॉन्ड ब्रेक करो बीच से, रेडिकल रेडिकल, इसको इससे कंबाइन करा दो तो क्या बनेगा, C H three C two H five. और साथ में और क्या-क्या हो सकता है, सी एच थ्री अपने ही सी एच थ्री से कंबाइन हो जाए, दो मोल होते हैं इसके भी और दो मोल इसके भी, है ना, तो इसका इसी से कॉम्बिनेशन हो जाए तो C H three C H three भी बन जाएगा, और इसका इसी से ही कॉम्बिनेशन हो जाए तो C two H five C two H five बन जाएगा। तो पॉसिबल प्रोडक्ट यहां पर बनेंगे तीन, ठीक है, बहुत आसान है। अगला देखो, इस बॉन्ड को ब्रेक करोगे रेडिकल रेडिकल, इसके दो मोल लिख लो, कैसे, ऐसे एक मोल ऐसा लिखा और एक इसका मिरर इमेज लिख लो, मतलब इसको मिरर में देखो और इसको इससे कंबाइन करा दो तो फाइनल आंसर आप क्या दोगे, ऐसा, इस तरीके से। कितना आसान है, दिख रहा है? अच्छा, बहुत सिंपल रिएक्शन है। अगला देखो जरा, अब देखो जरा, इधर और इधर रेडिकल बन जाएगा, कैसे, ये बॉन्ड ब्रेक करोगे यहां रेडिकल, ये बॉन्ड ब्रेक करोगे यहां रेडिकल, इधर भी आएगा खैर रेडिकल, इसकी हम टेंशन नहीं लेते। ये दो रेडिकल आपस में कंबाइन हो जाएंगे, अल्कीन बन जाएगा ऐसा। कितना आसान है, देखो ये बॉन्ड ब्रेक करा रेडिकल रेडिकल, ये बॉन्ड ब्रेक करा रेडिकल रेडिकल, बॉन्ड बन गया। क्वेश्चन की टेंशन मतलब बहुत सारे क्वेश्चन लाता हूं मैं ना, आपको पता ही है। क्वेश्चन करना सिखा दूंगा, बस देखते जाओ आप अच्छे से क्या चल रहा है। चलो नोट कर लो इसको, ठीक है। अगला देखो जरा, इस बॉन्ड को ब्रेक किया रेडिकल रेडिकल, इस बॉन्ड को ब्रेक किया रेडिकल रेडिकल, अब इसको इससे कंबाइन करा दो तो सीधा जोड़ दो ना बीच में, देखो ऐसा बन जाएगा इस तरीके से। देखो कितना आसान है, मजा आ रहा है। अगला देखो, इसको तोड़ा रेडिकल रेडिकल, इसको तोड़ा रेडिकल रेडिकल, और ये वाला इससे कंबाइन हो जाए तो एक दो तीन चार पांच की रिंग बन जाएगी। अब कई लोग यहां पर ऐसा बोलते हैं, सर एक काम करो, ये जो दो रेडिकल थे इसके दो मोल लेकर कॉम्बिनेशन करा देते, कैसे, ऐसे देखना, एक मैंने ऐसा लिखा और इसका मिरर इमेज लिख लिया मैंने। जरूरी नहीं कि मिरर आप हमेशा ऐसे लगाओ, ऐसे भी मिरर लगा सकते हो ना। ये तो इसको इससे जोड़ देते, इसको इससे जोड़ देते, ऐसा क्यों नहीं किया बेटा? दो अलग अलग, ध्यान से सुनना, दो अलग अलग मॉलिक्यूल के बीच की रिएक्शन होती है इंटरमॉलिक्यूलर, ठीक, और इसी मॉलिक्यूल के अंदर ही रिएक्शन चल रही है तो इंट्रा है, तो ये कौन सा प्रोडक्ट है? इंट्रा प्रोडक्ट है। ये कौन सा बोलोगे आप? इंटर बोलोगे। और मैंने आपको बताया था intramolecular reactions are faster than intermolecular reactions, कुछ एक केस छोड़ दो तो, है ना, वो अभी बताऊंगा।
इंट्रा वाली फास्ट होती किससे? इंटर से, इसलिए इसका इसी से कॉम्बिनेशन करा के ये बना दिया। ये तो इंटर होगा, इंट्रा फास्ट होती है, अपने ही मॉलिक्यूल के अंदर रिएक्शन हो जाए उससे अच्छा कुछ नहीं होता। इंटर मॉलिक्यूलर स्लो रिएक्शन होती है, ठीक है। तो ये इंटर से बनेगा, ये इंट्रा से बनेगा। इसका मतलब क्या है, इसका इससे कॉम्बिनेशन कराने वाला ही आप मेजर आंसर दोगे, समझ गए। ये हटा देता हूं मैं, यहां लिख देता हूं ये इंट्रा प्रोडक्ट है और इंट्रा प्रोडक्ट हम मेजर लेते हैं, ठीक। यहां देखो जरा, इस बॉन्ड को तोड़ा रेडिकल रेडिकल, इस बॉन्ड को तोड़ा रेडिकल रेडिकल। अब इसमें क्या करेंगे, दो मोल तो होते हैं इसके, हमें भी पता है, दो मोल लेते हैं। तो क्या दो मोल अलग अलग लेकर कंबाइन कराएं? अगर अलग अलग दो मोल लिखे तो इंटर होगी, अपने ही मॉलिक्यूल में इंट्रा हो जाएगी। तो बेटा ये वाला रेडिकल इससे ज्वाइन करा दो, ये वाला रेडिकल इससे ज्वाइन करा दो। कैसे कराओगे उसको मैं लिख के बता रहा हूं, देखो लिखने की भी कला होती है ऑर्गेनिक में। देखो ऐसा लिख लो रेडिकल और ऐसा लिख लो रेडिकल, और इसको इससे ज्वाइन करा दो, तो कैसा दिखेगा देखो ऐसा, ठीक है। ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये जो दिख रहे हैं आपको चमकते हुए, ये कार्बन है, इस तरीके से दिख रहा है, ऐसा होता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, intramolecular reactions are faster than intermolecular reactions. चलें आगे, अब चलते हैं बेटा पंकज सर स्पेशल। अब मैंने क्या बोला था आपसे, ध्यान से देखना जरा। पंकज सर स्पेशल वाले धुआंधार सवाल होते हैं, आप जानते ही हो, है ना। देखो जरा, अगर मैं इस बॉन्ड को तोड़ूं तो क्या आएगा, रेडिकल रेडिकल, ठीक है। इस बॉन्ड को तोड़ूं तो क्या आएगा, रेडिकल रेडिकल, ठीक। अब आप क्या करोगे, इस रेडिकल को इससे जोड़ दोगे। जब बेटा इसको इससे जोड़ोगे तो एक दो तीन चार की रिंग बन जाएगी और बीच में डबल है ऐसा, सही है ना। कैसे अब मैं समझा सकता हूं और आसानी से, देखो मैं इस वाले को मोड़ के ऐसे लिख सकता हूं, इस कंपाउंड को मोड़ के ऐसे लिख सकता हूं, और ये इससे कंबाइन कराओगे तो आपको कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, सही बात है ना। लेकिन ये इसमें मेजर नहीं होता, ये माइनर होता है। अब आप बोलोगे सर ऐसा कैसे, इसलिए तो पंकज सर स्पेशल है, है ना। देखो इस वाले में ये रेडिकल इससे कंबाइन ना होके दूसरी चॉइस लेता है। कैसी चॉइस लेता है, ये जो रेडिकल आपके बनते हैं ना, ये इस डबल बॉन्ड, ये पाई बॉन्ड को भी ब्रेक करवाते हैं। कैसे, इस बॉन्ड को ब्रेक करवाते हैं, ये इस बॉन्ड को, रेडिकल रेडिकल। अब ये वाला इससे जुड़ता है और ये वाला इससे जुड़ता है और मेजर बन जाता है। कैसे, जब ये वाला इससे जुड़ेगा तो C H two double bond आ जाएगा, देखो ये इधर डबल आएगा, सी एच, ये बॉन्ड टूट गया, सिंगल, ये आ गया, यहां सी एच टू नहीं है, यहां पर सी एच टू नहीं है, हटा दो इसको, है ना, सी एच है, ठीक है। या इसको मैं ऐसे कर दूं, हम्म, सी एच है, तो सी एच आया, यहां रेडिकल इससे जुड़ गया तो डबल बॉन्ड क्या आ गया, सी एच टू। देखो फिर से देख लो बहुत आराम से, मैंने ये बॉन्ड तोड़ा था, रेडिकल बना था। अब ये जो टर्मिनल के रेडिकल हैं ये आपस में नहीं जुड़ते हैं, ये बीच का बॉन्ड ब्रेक करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि ऐसा बन जाएगा। और बेटा ये पता है क्या है? ये है कॉन्जुगेटेड, कॉन्जुगेटेड अल्कीन है, कॉन्जुगेटेड डाइन बोल दो आप, है ना, डाइन है ये। और कॉन्जुगेशन का मतलब क्या होता है? रेजोनेंस। और रेजोनेंस तो बहुत अच्छी चीज है, स्टेबिलिटी आती है। इसमें रेजोनेंस नहीं हो रहा है तो ये क्या होगा? मेजर होगा। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, बहुत धुआंधार सवाल है ये। ठीक, अगला भी ऐसा ही है, देखो अगले वाले में बहुत ध्यान से देखना। अगर मैं इसका आंसर निकालने की कोशिश करूंगा तो क्या आएगा? रेडिकल रेडिकल, इसको तोड़ो क्या आएगा? रेडिकल रेडिकल, ऐसे आएगा। अब आप इस रेडिकल को इससे कंबाइन करा दो, तो मैं इसको अलग से लिख लूं पहले, ठीक। अब आप इसको इससे कंबाइन कराओगे तो ये ऐसा दिखेगा। और बेटा ऐसा बनाना ही नहीं है, क्यों बेटा? ये एंटी एरोमेटिक बन गया, क्या बन गया? एंटी एरोमेटिक। और एंटी एरोमेटिक बन गया मतलब ये अनस्टेबल हो गया कंपाउंड। ठीक, अब मुझे बताओ ये इंटर है या इंट्रा है? बोलो। अपने ही मॉलिक्यूल के अंदर रिएक्शन चल रही है तो ये इंट्रा है। कौन सी है ये? ये इंट्रा है और इंट्रा से अनस्टेबल बन रहा है। आपने तो बोला था सर कि intra molecular reactions are faster than inter. अभी मैं नहीं बोला था, मैं जानता हूं मैं नहीं बोला था। Intra molecular reactions are faster than inter, ये मैं नहीं बोला था। लेकिन अब एक कंडीशन लगा लो, क्या? If product is stable, intra is greater than inter कब होगा? जब प्रोडक्ट स्टेबल होगा। Intra is greater than inter कब होगा? जब प्रोडक्ट स्टेबल होगा। Intra is greater than inter कब होगा? जब प्रोडक्ट स्टेबल होगा। यहां प्रोडक्ट ही अनस्टेबल बन रहा है, क्यों? एंटी एरोमेटिसिटी आ रही है, तो इंट्रा नहीं करानी, तो क्या करानी है? तो चॉइस नहीं, इंटर करानी पड़ेगी। कैसे? इसके दो मोल लिखने पड़ेंगे। अब देखो जरा, एक मोल ऐसे लिख लो, ठीक, और एक मोल ऐसे लिख लो, ठीक। ये कौन सा है? इंटर वाला पाथ ले रहा हूं मैं, क्यों? क्योंकि इंट्रा से अनस्टेबिलिटी आ रही है, एंटी एरोमेटिसिटी। तो ये इससे ज्वाइन करा दो और ये इससे ज्वाइन करा दो, कैसा दिखेगा अब आपको? ऐसा दिखेगा। देखो इसको इससे ज्वाइन करा दिया, इसको इससे ज्वाइन करा दिया, ऐसा दिखेगा। ये नॉन एरोमेटिक है और नॉन एरोमेटिक है तो कम से कम इस वाले से तो ज्यादा स्टेबल है, तो ये मेजर बोलोगे। ये बोलना चाहो तो आप माइनर बोल सकते हो, है ना। समझ गए कहानी? तो ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत बेहतरीन सवाल हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
अगली रिएक्शन है बेटा फ्रैंकलैंड रिएक्शन, बहुत आसान है, similar to Wurtz reaction, similar to Wurtz reaction. क्या करना है, यहां जेड एन आ गया, वहां क्या था, एन ए था, तो इसके दो मोल ऐसे लिखेंगे, R X plus Z N plus X R, ठीक। मैकेनिज्म की कोई रिक्वायरमेंट नहीं, इसलिए मैं बता नहीं रहा हूं, मैंने पहले ही बोला था, फिर से बोल रहा हूं, जहां मैकेनिज्म की जरूरत होगी वहां बताऊंगा, जहां नहीं होगी वहां नहीं बताऊंगा, है ना, क्योंकि इतनी सारी मैकेनिज्म हो जाएंगी धीमे धीमे कि आप फिर मैकेनिज्म भूलने लगोगे। तो जहां इंपॉर्टेंट होगा वहां बताऊंगा, जहां नहीं होगा वहां नहीं बताऊंगा, जहां डायरेक्ट हो रहा होगा वहां डायरेक्ट करवाऊंगा, है ना। जेड एन एक्स टू निकाल दो, क्या बनेगा बताओ जरा, क्या बनेगा, आर आर बनेगा। कितना आसान है, एक क्वेश्चन कर लो। C H three C H two C L, इसकी रिएक्शन करानी है आपको जेड एन से। बता दो बेटा क्या करोगे, जैसे वुर्ट्ज रिएक्शन में करते थे वैसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना। इसके दो मोल लिखो, C H three C H two C L के दो मोल, जेड एन बीच में रखो, C L C H two C H three, क्या बात है बेटा, ऐसा, ठीक है। क्या करने का, Z N C L two निकालने का, आंसर बनाने का, C H three C H two C H two C H three, क्या बात है, ब्यूटेन बन गया, कितना आसान है, ठीक है, नोट कर लो, सिंपल रिएक्शन है, ठीक है। यहां मैं आंसर लिख दूं इसका क्या आ रहा था, आर आर बनाना है आपको, ठीक है। चलो मेन लिख रहा हूं, major Z N X two ही बनेगा, वो नहीं लिख रहा, मेन मेन लिखना है, ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है, नोट कर लो। आगे बढ़ते हैं, अगली रिएक्शन है बेटा कोरे हाउस सिंथेसिस। कोरे हाउस सिंथेसिस में क्या होता है देखो जरा, मैं आपको डायरेक्ट मेथड बता रहा हूं, जैसे मैंने आपको यहां बताया था ना, ये, ये क्या है, ये डायरेक्ट मेथड है, डीएम, डीएम लिख दिया करेंगे अब अपन, है ना, डायरेक्ट मेथड। यहां आ जाओ, इधर देखो जरा, इसका डीएम देखना, इसका डायरेक्ट मेथड क्या है, ध्यान से देखो। यहां से आर उठाओ और यहां से आर डैश उठाओ, इसको कंबाइन करा दो, R plus R dash combine करा दो, क्या बन जाएगा, आर आर डैश, खत्म खत्म, ऐसे कराना है, ठीक है। तो आंसर क्या करना है, ये आर उठाओ, ये आर डैश उठाओ, डायरेक्ट मेथड बता रहा हूं, वन स्टेप ऐसे, ठीक। क्वेश्चन करवा देता हूं एक, ऐसा ऐसा ऐसा, बी आर, इसकी रिएक्शन करानी है आपको, ऐसा लिखा होगा, तीन रिएजेंट देते हैं, एल आई, फिर सी यू सी एल, और फिर दे देंगे आपको C H three C L, ऐसा दे दिया, ठीक। क्या करोगे, बताया था मैंने अभी, यहां से आर उठाओ ये, और यहां से आर डैश उठाओ, तो क्या कराओ, ये आर हो गया और यहां आर डैश जोड़ दिया, आर आर डैश बन गया। कॉम्बिनेशन कहां से कराना है, जहां से बॉन्ड टूटते हैं वहीं से जुड़ते हैं, ठीक है। तो ये बॉन्ड टूटेगा और यहां से ये बॉन्ड टूटेगा तो सी एच थ्री यहां आ जाएगा, ऐसा दिखेगा, ठीक है। Useful for the preparation of unsymmetrical alkanes, unsymmetrical alkane बन रही है ना, ऐसा होता है। क्लियर है ना, डायरेक्ट कैसे करना है, वेरी गुड, आगे बढ़े। अब बेटा इसकी मैकेनिज्म देखो, <clears throat> मैकेनिज्म क्या होती है, ध्यान से देखना।
आर एक्स की रिएक्शन एल आई के साथ होती तो ये बनाता है R L I, simple. R X की रिएक्शन एल आई के साथ आर एल आई बनता है, ठीक। और आर एल आई की रिएक्शन सी यू सी एल के साथ होती है तो ये बनाता है R two C U L I, ठीक है। दो मोल यूज कर लोगे आप इसके ना, R two C U L I. और R two C U L I का नाम है गिलमैन्स रिएजेंट, गिलमैन्स रिएजेंट। अब ये जो R two C U L I है ये रिएक्शन करता है आर डैश एक्स के साथ। कैसे? आर डैश एक्स ले लो और R two C U L I इसको आप ब्रेक कर लो, ठीक है, इसको तोड़ लो। कैसे? R L I plus R C U, ये कोवलेंट और ये आयनिक होता है ऐसा, ठीक। अब ये आर माइनस, अब ये आर माइनस यहां अटैक करके इसको निकाल देगा, तो क्या बनेगा? आर आर डैश बनेगा, प्लस साथ में क्या निकल गया? आर सी यू निकल गया, प्लस एक्स माइनस निकला, वो एल आई प्लस के साथ एल आई एक्स बना लेगा, ठीक है। मेन मेजर प्रोडक्ट जो आप दोगे आंसर वो क्या दोगे? आर आर डैश बन रहा है, ये है। फिर समझ लो, बहुत आसान है। आर एक्स की एल आई के साथ आर एल आई बनेगा, ठीक है, दो मोल ले लो इसके तो, अ, एल आई एक्स भी निकल जाएगा, है ना। आर एल आई बनेगा, R L I C U C L से बना कंबाइन होकर R two C U L I Gilman's reagent, और गिलमैन्स रिएजेंट पार्ट लेता है, गिलमैन्स रिएजेंट को ब्रेक कर लो, आर सी यू और आर एल आई में तो आर माइनस यहां अटैक करके इसको निकाल देगा, तो आर माइनस इससे जुड़ेगा और एक्स भाग जाएगा, ऐसा दिखेगा, ठीक है, बहुत आसान है। तो ये मैकेनिज्म है, बाकी आपको डायरेक्ट करना है, मैकेनिज्म बस समझने के लिए होती है, ठीक। आगे बढ़े, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हैं मैंने इसके। क्या? Attack of R minus is RDS. बेटा आरडीएस क्या होता है? आरडीएस तुम्हारा होता है rate determining step, rate determining step. अब ये स्टेप क्या होता है? रेट डिटरमाइनिंग स्टेप का मतलब होता है वो स्टेप जो रिएक्शन की रेट को बताता है, वो स्टेप जो रिएक्शन की रेट को बताता है कि कितनी फास्ट रिएक्शन हो रही है, ठीक है। जैसे बहुत सिंपल सा मैं एग्जांपल ले रहा हूं, जैसे आप क्लास में बैठे हो, ठीक है, आप क्लास में बैठे हो और मैं पढ़ा रहा हूं, मैंने पूरा बोर्ड भर दिया, मैंने आपसे बोला नोट कर लो, ठीक है, तो मैं किसका इंतजार करूंगा, कब तक मैं मानूंगा कि नोट हो चुका होगा? उस क्लास के सबसे स्लो लिखने वाले बच्चे तक मैं देखूंगा, उस क्लास के सबसे स्लो जो लिख रहा है, मैं तो यही इंतजार करूंगा ना कि भाई लिख ले, बाकी लोग तो लिख चुके हैं, तू भी लिख ले, तभी मैं आगे बढ़ूं, है ना। तो जो स्लो स्टेप होता है ना, उसी से ही पता चलता है रिएक्शन आगे होने की क्या कंडीशन हो रही है, है ना। तो अटैक ऑफ आर माइनस क्या है? रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, ठीक है, रिएक्शन कितना तेज हो रही है। अब रेट ऑफ रिएक्शन आरओआर, इसका फुल फॉर्म क्या है? रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, आरओआर मतलब रेट ऑफ रिएक्शन। अब ये जो रेट ऑफ रिएक्शन है, आर एक्सन मतलब रिएक्शन है ना, रेट ऑफ रिएक्शन है, जितनी ज्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस होगी उतनी कम रेट ऑफ रिएक्शन होगी। और स्टेरिक हिंड्रेंस किसकी? Steric hindrance of R dash X की। किसकी? आर डैश एक्स की। ध्यान से देखो जरा, भाई आर माइनस को यहाँ अटैक करना है, यहाँ जितनी ज्यादा भीड़ होगी, भीड़ होगी, भीड़ होगी तो अटैक आसान नहीं है, जितना कम भीड़ होगी तो अटैक आसान है, है ना। तो जितनी कम भीड़ हो, स्टेरिक हिंड्रेंस या बल्कीनेस जितनी कम हो उतना अच्छा है। किसकी? आर डैश एक्स की, ठीक है। अगर आर डैश तुम्हारा सेम है तो अल्काइल हैलाइड से चेक करना है कौन सा बॉन्ड आसानी से टूट जाएगा। आपको पता है आर आई बॉन्ड आसानी से टूट जाता है, क्यों? साइज डिफरेंस ज्यादा, बॉन्ड एनर्जी कम रहती है, आसानी से तोड़ सकते हो। Useful for the preparation of unsymmetrical alkane, बहुत सिंपल सा है, ठीक है, क्योंकि आर अलग ले लो, आर डैश अलग ले लो, रिएक्शन हो जाएगी। तो बेटा सिमेट्रिकल अल्केन के लिए वुर्ट्ज रिएक्शन, अनसिमेट्रिकल के लिए कोरे हाउस रिएक्शन। चलें आगे, नोट कर लेना ये पॉइंट, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, प्रैक्टिस कर लो जरा बेटा, कुछ बहुत आसान है। क्या करना है देखो, मैंने बताया था डायरेक्ट तरीका, ये आर उठाओ और ये आर डैश उठाओ, ये आर उठाओ और ये आर डैश उठाओ, जहाँ से बॉन्ड टूटता है वहीं से बनाना है, खत्म हो गया। लो क्या चाहिए, रेट ऑफ रिएक्शन अभी बताया मैंने। ये क्या है तुम्हारे, ये सब आर डैश एक्स हैं। तो मैंने बताया था आर डैश एक्स में जितनी भीड़ कम होगी, भीड़ कम कैसे चेक करते, ध्यान से देखना। ये अल्काइल हैलाइड या ब्रोमाइड क्या है, वन डिग्री आर एक्स है। ये क्या है, टू डिग्री आर एक्स है। ये डिग्री चेक करना सिखाया था। ये क्या है, थ्री डिग्री आर एक्स है। एक बार फिर से बता देता हूं क्या, बी आर जिस कार्बन पे लगा है इसकी डिग्री क्या है, एक दो तीन। जिस कार्बन पे बी आर लगा इसकी डिग्री क्या है, दो। जिस कार्बन पर बी आर लगा उसकी डिग्री क्या है, वन। और जितनी ज्यादा डिग्री होगी उतनी ज्यादा भीड़ इकट्ठी हो गई ना, तो जो आर माइनस अटैक करने आ रहा था वो आसानी से अटैक नहीं कर पाएगा, भीड़ बहुत ज्यादा है, इसमें बहुत आसानी से अटैक होगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन इसकी ज्यादा इसकी कम। सिंपल है बिल्कुल, ध्यान से समझ लो। बहुत सारी चीजें पढ़ाऊँगा मैं आपको, क्यों? क्योंकि जरूरी है आपके लिए। ऐसा नहीं कि बस ये लिख दिया और खत्म हो गया, ऐसे नहीं करना। ये तो अपना शॉर्ट ट्रिक है, बाकी मैं पढ़ा आपको डिटेल में ही रहा हूं पूरा। क्यों? आपके लिए जरूरी है, क्योंकि बाकी लोग ये नहीं कर रहे हैं तो हमें करना पड़ रहा है ये, ठीक है। चलें आगे, नोट कर लो इसे, चलें, वेरी गुड। अगला है बेटा कोलवेज इलेक्ट्रोलाइसिस। कौन सा? कोलवेज इलेक्ट्रोलाइसिस। कोलवेज इलेक्ट्रोलाइसिस में क्या होता है? इलेक्ट्रोलिसिस मेथड आपको पता है क्या होता है? इलेक्ट्रोलिसिस मेथड, इलेक्ट्रिकल एनर्जी से केमिकल एनर्जी में कन्वर्जन को हम इलेक्ट्रोलिसिस बोलते हैं, ठीक है। एक होता है तुम्हारा इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, एक इलेक्ट्रोलिटिक सेल। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में क्या होता था? केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस करते हो, और इलेक्ट्रोलिसिस में क्या होता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी से केमिकल रिएक्शंस करवाते हो, ठीक है। अब देखो जरा क्या करना है बेटा, ये रिएक्शन जो है ना कोलवेज इलेक्ट्रोलिसिस, ये होती है salt of carboxylic acid, salt of carboxylic acid. और इससे क्या बनाते हो तुम? इससे बड़ा आप लोग बनाते हैं अल्केन। क्या बनाते हैं? अल्केन। कैसे बनाना है ध्यान से देखो। सॉल्ट आपको सोडियम सॉल्ट या पोटेशियम सॉल्ट दे देंगे, जैसे ये लिखा है R cook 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 cook, ठीक है। तुम्हें करना क्या है देखो, क्या तुम्हें वुर्ट्ज रिएक्शन याद है? वुर्ट्ज रिएक्शन, अगर तुमने वुर्ट्ज रिएक्शन अच्छे से समझ ली जो पीछे समझाई थी बेटा, कोलबेज और वुर्ट्ज के आंसर सेम होते हैं। <laughs> बहुत सिंपल है, कोलबेज और वुर्ट्ज के आंसर सेम होते हैं। क्यों? कोलबेज और वुर्ट्ज की मैकेनिज्म में रेडिकल बनता है, अभी बताऊँगा मैं, लेकिन पहले डायरेक्ट तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसका मैं आपको डीएम बता रहा हूँ पहले। डायरेक्ट मेथड क्या करना है, क्या करो, इस बॉन्ड को तोड़ लो, इस बॉन्ड को, किसको, आर और सीओ के वाले को, यहाँ रेडिकल और यहाँ रेडिकल बना लो। सीओ के को हम नहीं जानते, मुँह फेर लो, हम किसे जानते हैं, आर रेडिकल को जानते हैं बस। और ऐसे ही दो आर रेडिकल कंबाइन कर दो, ऐसे क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा, आर आर बन जाएगा। देखो ऐसा ही तो तुम वुर्ट्ज में करते थे, याद दिलाऊं क्या, देखो याद दिलाऊं क्या, देखो R X bond break radical radical R radical और आर रेडिकल अपने ही आर रेडिकल से कंबाइन होके क्या बना लेता था, आर आर बना लेता था। कॉम्बिनेशन ही करते थे ना, सेम वही ये हो रहा है, मतलब वुर्ट्ज के और इसके आंसर सेम है कोलबेज के, समझ रहे हो? ठीक, एक एग्जांपल करके, एक क्वेश्चन करके ही बता देता हूँ। C H three C H two C O K, और ऐसा लिख देंगे आपके सामने इलेक्ट्रोलाइसिस, ऐसा लिख देते हैं इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रोलाइसिस। क्या करना है बेटा, बहुत आसान है, देखो इस बॉन्ड को ब्रेक करेंगे, यहाँ रेडिकल यहाँ रेडिकल बना देंगे, और इस रेडिकल को यहाँ लिख लेंगे, सीओ के से मुँह फेर लेंगे, ऐसा बनेगा। और C H three C H two radical plus इसका मिरर इमेज लिखना है, मतलब जैसे तुम वुर्ट्ज में करते थे वही करना। अब इसके बाद क्या बनेगा, C H three C H two C H two और बेटा सी एच थ्री। क्या बात है, बन गया आंसर, कितना आसान है, समझ गए ना कैसे करना है। डायरेक्ट मेथड ध्यान रखना, क्यों वन स्टेप क्वेश्चन बहुत सारे मिलेंगे आपको। ओके आगे बढ़े, वेरी गुड। अब इसकी मैकेनिज्म देखेंगे, मैकेनिज्म समझना जरूरी है हमें इसकी, ठीक है। मैकेनिज्म क्या कहती है, ध्यान से देखो। आर सी ओ ओ के जो है कुक, ये टूटेगा, टूटेगा तो कैसे, आर सी ओ माइनस में टूटेगा और के प्लस में टूटेगा, सही बात है। और सॉल्यूशन इसका एक्वस लेते हो, एक्वस लेते हो तो बेटा पानी भी तो है, एक्वस सॉल्यूशन लेते हो तो पानी है, तो पानी क्या देता है, H प्लस और OH माइनस देता है, तो ऐसे लिख रहा हूँ मैं, ठीक। अब इलेक्ट्रोलिसिस में होता है बेटा माइग्रेशन ऑफ आयन। कैसे, एनायन एनोड पर माइग्रेट करता है, कैटायन कैथोड पर माइग्रेट करता है, ठीक है। तो एनायन इन दोनों में से कौन माइग्रेट करता है, वो माइग्रेट करता है, आपको क्लास ट्वेल्थ में इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ाया जाता है, ठीक है, लेकिन अभी आपने तो पढ़ी नहीं है, तो बस याद कर लो क्या, आर सी ओ माइनस को माइग्रेट कराना है, किसको कराना है, आर सी ओ माइनस को माइग्रेट कराना है। क्या है? नेगेटिव चार्ज। नेगेटिव चार्ज को क्या बोलते हो? एनायन। एनायन कहां जाएगा? ए फॉर एनायन और ए फॉर एनोड, बस ये ध्यान रखो। तो एनायन कहां जाएगा? एनोड पर जाएगा, ठीक। तो एनोड पर क्या रिएक्शन होगी, तो ध्यान से देखना, एट एनोड। एनोड पर क्या होता है, बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। ये जो आर सी ओ माइनस है, इसको मैं ऐसे लिख रहा हूं थोड़ी देर के लिए ऐसा, ठीक। अब ये जो आर सी ओ माइनस है ये क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा। क्या बनाएगा देखो, R C double bond O. मुझे एक बात बताना, यहां नेगेटिव चार्ज है मतलब यहां क्या है, तीन लोन पेयर है, सही है। इनमें से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो, तो एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा तो नेगेटिव चार्ज भी खत्म हो गया और इलेक्ट्रॉन भी चला गया, तो एक इलेक्ट्रॉन बचेगा मतलब रेडिकल बचेगा, ठीक है। ऐसा दिखेगा आपको, देखो सही ना, मैंने यहां से एक इलेक्ट्रॉन भगा दिया तो ऐसा दिखेगा। अब क्या बना, ये रेडिकल बना, आरसीओ रेडिकल। ये बॉन्ड ब्रेकिंग करवाता है, किसकी करवाता है ध्यान से देखना, ये इसकी बॉन्ड ब्रेकिंग करवाता है। क्यों करवाता है? यहां रेडिकल बनेगा, यहां रेडिकल बनेगा और ये रेडिकल इससे कंबाइन होकर CO2 गैस रिलीज कर देगा, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है। अब क्या होने वाला है इसके बाद देखो, ये क्या करेगा, आर रेडिकल दे देगा, प्लस कौन सी गैस निकल जाएगी, CO2 गैस। अब आप समझ गए, आर रेडिकल बन गया ना वुर्ज रिएक्शन का, आप वहीं पहुंच गए बीच वाले स्टेप पे। अब क्या करोगे अगले स्टेप में, ये आर रेडिकल, ये आर रेडिकल अपने ही दूसरे आर रेडिकल से कंबाइन होके क्या बना लेगा, आर आर बना लेगा, ठीक है। आप यहां पे दो मोल यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है। जैसे ये दो मोल हैं, ये दो मोल हैं, इलेक्ट्रॉन भी दो निकलेंगे, यहां भी दो आएगा, यहां भी दो मोल आएंगे, और ये आर रेडिकल दो जो है ना आपस में कंबाइन होके क्या बना लिया इन्होंने, ये बना लिया, ठीक है। दो आर रेडिकल ने आपस कॉम्बिनेशन होकर आर आर बना लिया। ये कहां की बात है, एनोड की, ध्यान से देखना एनोड की। अब क्या होगा, एट कैथोड, देखो एट कैथोड, ठीक है। अब मुझे बताना के प्लस और एच प्लस में से कौन सा जाएगा, अभी आपको नहीं पता, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पता चलता है, तो अभी आपको याद करना है इसे। इन दोनों में बेटा जाता है एच प्लस, कौन जाता है, एच प्लस। एच प्लस क्या है, कैटायन है, तो कैटायन कहां जाएगा, कैथोड पर जाएगा। कैसे पता चला, C for cation, C for cathode, ऐसे याद कर लो, C for cation, C for cathode, A for anion, A for anode, ठीक है। तो एट कैथोड क्या होगा बेटा, कैथोड पर क्या होगा, कैटायन माइग्रेट करेगा, तो H प्लस क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ठीक, क्योंकि ये दो H प्लस होंगे ना, क्यों इसके दो मोल लिए तो यहां भी दो आएगा, यहां भी दो आएगा, यहां भी दो आएगा, इधर भी दो आएगा, इधर भी दो आएगा, सब जगह दो कर लो ऐसा, ठीक है। तो दो H प्लस प्लस दो इलेक्ट्रॉन क्या बना लेगा, ये H2 गैस बन जाएगी।
ऐसा। तो अब आपसे मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन क्या-क्या पूछ सकते हैं। मैकेनिज्म समझ गया क्या करना है, बहुत सिंपल है। आरसीओ के को तोड़ा, आरसीओ माइनस के प्लस में, पानी भी होता है तो H plus O H minus में टूट गया। अब आरसीओ माइनस आगे कंटिन्यू करेगा रिएक्शन, एनायन है तो एनोड पर माइग्रेट करता है। ये क्यों जाता है, ये क्यों नहीं जाता है, वो आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से पता चलता है, अभी याद करना है। के प्लस और एच प्लस में कौन सा करना है, एच प्लस करना है, ठीक। अब ये एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा, ठीक है, दो मोल है तो दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएँगे, मतलब एक इसका मोल एक ही इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो दो मोल दो इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे। ये रेडिकल बना लेगा, ये रेडिकल इस बॉन्ड को ब्रेक करेगा, रेडिकल रेडिकल बनेगा और आर रेडिकल अपने ही दूसरे से कंबाइन होकर आर आर बना लेगा। इन दोनों में से एच प्लस जाएगा, कैटायन कैथोड पर जाता है, C for cation C for cathode, तो ये इलेक्ट्रॉन ले लेगा। होता क्या है इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस में, एनोड से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, कैथोड की तरफ जाते हैं, तो एनोड में इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं, कैथोड में इलेक्ट्रॉन यूज होते हैं। इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं तो क्या होता है, ऑक्सीडेशन, इलेक्ट्रॉन यूज होते हैं तो क्या होता है, रिडक्शन। तो एनोड पर ऑक्सीडेशन, कैथोड पर रिडक्शन होता है, ठीक है। अब मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन क्या-क्या हो सकते हैं, पहले आप ये नोट कर लो, फिर मैं बताता हूं, ठीक। चलें आगे, मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन हम यहां पे लिख लेते हैं, मैं यहां लिखवा देता हूं आपको इसके मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन क्या क्या। पहला क्वेश्चन, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख देता हूं मैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखो मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन कैसे होंगे। पहला point, alkane and CO2 released at, पूछेंगे कहां पर, तो आप बोलोगे क्या, anode. Second, H2 released at, क्या बोलोगे, कैथोड। एनोड पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन, और कैथोड पर क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन निकलना ऑक्सीडेशन, इलेक्ट्रॉन यूज होना रिडक्शन, है ना। कैथोड पर क्या हो रहा है बेटा, रिडक्शन, ठीक है। चौथा, nature of solution after electrolysis, nature of solution after electrolysis, बताओ जरा क्या होगा। इलेक्ट्रोलाइसिस के बाद नेचर ऑफ सॉल्यूशन क्या होगा, ध्यान से देखना, मुझे जरा बताना क्या बच रहा है, देखना ध्यान से देखना, क्या बच रहा है, के प्लस बच रहा है और OH माइनस। देखो दिख रहा है आपको अच्छे से, वेरी गुड। क्या बच रहा है, के प्लस और OH माइनस बच रहा है, और के प्लस OH माइनस के साथ कंबाइन होके बेटा क्या देगा, KOH देगा। क्या बात है, KOH क्या है, बेस। तो nature of solution after electrolysis is basic.
is basic, और बेसिक की पीएच क्या होती है? ग्रेटर देन 7, मतलब पीएच लगातार बढ़ती जाएगी जैसे जैसे रिएक्शन आगे बढ़ती जाएगी, ठीक है, क्योंकि केओएच प्रोड्यूस होता जाएगा। इस टाइप के सवाल होते हैं, ठीक, मैकेनिज्म बेस्ड, नोट कर लो इसको, आगे चलें, वेरी गुड। अब प्रैक्टिस कर लेते हैं, बहुत आसान है। वुर्ट्ज रिएक्शन आती है ना आपको, वुर्ट्ज रिएक्शन, बस बहुत बढ़िया। क्या करना है? बॉन्ड ब्रेक करना है, रेडिकल रेडिकल, बस यही तो तुम वहाँ करते थे मालिक मेरे। देखो ऐसा होगा, रेडिकल बनेगा बेटा, ये रेडिकल और इसका एक मिरर इमेज लिख लेंगे ऐसा, इसको इससे कंबाइन करा देंगे तो आंसर दे देंगे ऐसा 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 कर देते हैं, ठीक है, समझ गए। इसमें देखो जरा, इस बॉन्ड को ब्रेक कर दी, क्या आ गया? रेडिकल रेडिकल, इसको ब्रेक कर दी, क्या आया? रेडिकल रेडिकल, ये दोनों आपस में ज्वाइन करा दी, क्या आ गया ऐसा? क्या बोलते हैं इसको? Ethene, C H two double bond C H two बोलेंगे, ठीक है। चलो इस बॉन्ड को ब्रेक कर दीजिए, रेडिकल रेडिकल, इसको ब्रेक कर दी, रेडिकल रेडिकल, इसको ज्वाइन करा दी, क्या आ गया? ऐसा ऐसा ऐसा, क्या बोलेंगे? C H triple bond C H, acetylene, ये इथिलीन, ये एसिटिलीन। कितना आसान है, ये वही है, वुर्ट्ज रिएक्शन ही है। देखो वही तो करा रहे हैं अपन, है ना, उसी जैसे ही आंसर आते हैं। आगे बढ़े, वेरी गुड। अगला सवाल बताओ जरा हमको, रेडिकल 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 रेडिकल, देखो इसको ज्वाइन मत करा देना, क्यों? मैंने बोला था एंटी एरोमेटिक आ जाएगा, अगर तुमने इसको ज्वाइन करा दिया तो ये एंटी एरोमेटिक हो जाएगा, ये नहीं बनाने का मतलब, इसका दूसरा मोल भी साथ में लिखने का, कैसा दिखेगा? ऐसा लिख दीन, ये आएगा ऐसा, इस तरीके से, और इसको इससे ज्वाइन करा देंगे तो बेटा ऐसा आएगा, ऐसा ऐसा आएगा, ऐसा आएगा, ये देखो तो ऐसा आएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा ये तो सवाल देखा हुआ सा नहीं लग रहा? हाँ दिखाता हूँ ना मैं आपको, इसलिए तो मैं बोल रहा हूँ कोलबेज और वुर्ट्ज रिएक्शन सेम होती है। देखो देखो, तो यही तो आंसर है। बस वहाँ क्या है, सीओ के है, इलेक्ट्रोलिसिस है, यहाँ क्या है, B R B R N A, dry ether, same ही है, ठीक है।
दिख रहा है कितना सिंपल है। अगला करेंगे, ट्राई करेंगे, पॉज करें, ट्राई करें, आंसर आएगा। देखो करो तो ट्राई। ये बॉन्ड ब्रेक करेंगे, रेडिकल रेडिकल, सही दिख रहा है। इसके दो मोल लिख लेंगे, एक ऐसा और एक इसका मिरर इमेज, नीचे लगा लो मिरर, है ना, प्लस इसका एक मिरर इमेज ऐसे नीचे लगा लो मिरर, इसको इससे ज्वाइन करा दो, कैसा दिखेगा देखो, ऐसा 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 ऐसा, देखो कितना आसान है, वेरी गुड। अगला देखो, इस बॉन्ड को ब्रेक कराओगे, रेडिकल रेडिकल, इसके दो मोल लिख लो। अब मिरर आप इस तरफ लगा दो ऐसा, इन दोनों को ज्वाइन करा दी, क्या आ गया, ऐसा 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 ऐसा। कितना आसान है, समझ गए? ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, very good. Pankaj sir special देखेंगे, बहुत बढ़िया सवाल है ये, ट्राई करोगे एक बार? करो तो ट्राई, मजा आ जाएगा, करो। अब तीन तीन सीओ के आ गए, अभी भाई दो, दो, दो तो भाई खतरनाक थे, तीन भी आ गए। देखो जरा, तीन आ गए तो टेंशन नहीं लेने का, पहले आप पॉज करके ट्राई करो, हम्म, तब भी टेंशन नहीं लेना। क्या करना है, बॉन्ड ब्रेक करना है। Radical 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 radical, ऐसा, ठीक। अब ध्यान से देखना, इस रेडिकल को मैं इस रेडिकल से ज्वाइन करूंगा ये, तो बेटा तीन मेंबर रिंग बनेगी। और रिंग की स्टेबिलिटी की बात करें तो सिक्स मेंबर वाली ज्यादा स्टेबल होती है, फिर फाइव मेंबर वाली होती है, फिर सेवन मेंबर, फिर फोर, फिर थ्री, ठीक है। मैं यहां लिख देता हूं अगर कभी आपसे कोई पूछ ले, stability of ring, six membered, five membered, seven membered, four membered, three membered, पैंसठ, सात सौ तिरालीस, ऐसा। तो अगर मैं इसको ज्वाइन कराता, जो कि नहीं कराना, क्यों तीन मेंबर बन रही है, मैं इसको इससे ज्वाइन कराऊंगा तो एक दो तीन चार पांच मेंबर की बनेगी, जो कि ज्यादा अच्छी है, पांच मेंबर की बनेगी ना, ये इससे ज्वाइन होगा। और इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन भी हो रही है, फास्टर है, स्टेबिलिटी आई रही है, है ना। तो ये इससे ज्वाइन होगा तो पांच की रिंग बन जाएगी। देखो एक दो तीन चार पांच, ये इससे ज्वाइन होगा तो यहां किसी एक कार्बन पे रेडिकल मैंने यहां बना लिया। अब इसके दो मोल ले लो, अब तुम इसके दो मोल ले लो, तो यहां रेडिकल बनेगा, ये इससे कंबाइन हो जाएगा, तो आपको ऐसा दिखेगा। देखो ये इसका फाइनल आंसर आएगा। कई लोग इसका आंसर ऐसे भी करते हैं कि सर हम इसको इससे ज्वाइन करा देते तो तीन की रिंग बन जाती, एक कार्बन यहां था और एक यहां रेडिकल, इसको ज्वाइन करा देते, तीन से ज्यादा अच्छी पांच की है। कई लोग ऐसा भी सोचते हैं सर हम इसके दो मोल की इंटर करा लेते हैं, मतलब इसके दो मोल की इंटर करा लेते हैं ऐसे, इस तरीके से ऐसा ऐसा करा लेते हैं और रिंग ज्यादा स्टेबल बन रही ना। इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन पर चलना है, इंट्रा पहले होगी। अगर इंट्रा से स्टेबिलिटी आ रही है, एंटी एरोमेटिक नहीं बन रहा है, तो इंट्रा ही कराओ ना, पहले इंट्रा कराएँगे फिर उसके बाद दोबारा इंटर होगी। तो ये इंट्रा हो रही है और इधर इंटर हो रही है, पहले इंट्रा कराना है। तुमने क्या करा, इन दोनों को लिया तो इंटर कराई, ठीक है, तो इंटर से ज्यादा अच्छी क्या होती है, इंट्रा। क्लियर? चलें आगे। वेरी गुड, बढ़िया सवाल था ये, आगे बढ़ रहे हैं। अगला है बेटा सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन, बहुत सिंपल है। क्या होता है, आपको कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड ये दिया जाए या सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड दिया जाए, ठीक है, सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड दिया जाए, दोनों में से कुछ भी दिया जाए, दोनों से ही क्या बनाना है आपको, अल्केन बनानी है, ठीक है, दोनों से ही क्या बनानी है, अल्केन बनानी है। और यहां रिएजेंट क्या लेते हो आप, NaOH प्लस CaO का one is to three mixture होता है, इसको बोलते हैं सोडा लाइम मिक्सचर। क्या बोलते हैं, सोडा लाइम। ये जो लिखा है ना, सोडा लाइम का मतलब ही होता है NaOH और CaO का one is to three mixture है ना। तो ये रिएजेंट आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक, इसको सोडा लाइम बोलते हैं। डायरेक्ट मेथड देखो जरा इसका, अगर आपको कार्बोक्सिलिक एसिड दिया जाए जैसे RCOOH और बोल दें आपसे सोडा लाइम कराना है, इसका क्या कराना है, सोडा लाइम, ऐसा लिख देते हैं सोडा लाइम, ठीक। तो आप क्या करो पता है, यहां से CO2 को उड़ा दो सीधे, यहां से CO2 को उड़ा दो, CO2 उड़ा दो, क्या दिख रहा है, RH दिख रहा है, सिंपल अल्केन बन गया। और जो CO2 उड़ी वो NaOH के साथ रिएक्शन करके Na2CO3 बना लेगा। हमें तो मेन प्रोडक्ट से मतलब है, ऑर्गेनिक में ध्यान रखना, मेन प्रोडक्ट से मतलब है, RH बनेगा। अगर सॉल्ट आ गया तो इसका डायरेक्ट मेथड क्या है, अगर सॉल्ट दे दें आपको तो RCOONA, तो आप क्या करो, आप क्या करो, NaOH लिख लो, ठीक है, सोडा लाइम दिया जाएगा आपको, आप NaOH लिख लो, और आपको क्या करना है, यहां से Na2CO3 निकाल देना है, Na2CO3 बन रहा है तो क्या आएगा, RH आएगा, सिंपल। तो अगर सॉल्ट दिया है तो Na2CO3 निकालो और एसिड दिया है तो CO2 उड़ा दो, क्योंकि वो CO2 वापस NaOH के पास जाके Na2CO3 बनाएगा ही बनाएगा, ठीक है। तो यही सेम ही रिएक्शन है, बस तरीका क्या है वो देख लो, इसमें CO2 उड़ा देना और इसमें Na2CO3 उड़ा देना, ठीक है। चलें आगे, वेरी गुड। अब इसकी मैकेनिज्म देखो क्या होती है।
आपको चाहे एसिड दे दे चाहे सॉल्ट ऑफ एसिड दे दे, ठीक है। तो अगर एसिड दिया है, मान लो आरसीओएच दिया है, तो ये NaOH के साथ रिएक्शन करके पहले तो सॉल्ट बनाएगा ही बनाएगा, ठीक है। तो RCONa तो बनाना ही है, और डायरेक्ट ये दे दे तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब मुझे बताओ RCONa क्या करेगा? ब्रेक होगा। किसमें ब्रेक होगा? RCO माइनस में ब्रेक होगा और Na प्लस में ब्रेक होगा। अब ये जो RCO माइनस है ये क्या करेगा, ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से समझना। अब ये जो एनायन बना है ये लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होगा और ये आर दोनों इलेक्ट्रॉन लेके भाग जाएगा। लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होगा, CO2 स्टेबल गैस बन रही है और ये आर नेगेटिव चला जाएगा, ठीक है। और ये आर नेगेटिव क्या करेगा, इसको H प्लस दिलवा देंगे तो RH बन जाएगा, ठीक है। आर नेगेटिव क्या करेगा, H ले लेगा, क्योंकि NaOH वगैरह है ही आपके पास, और एसिड बेस रिएक्शन हुई तो प्लस H2O तो यहां आएगा ही आएगा, ठीक है। तो कहीं से आप इधर से ही इसको H दिलवा दो, मतलब आर माइनस को H प्लस मिल जाएगा तो RH बन जाएगा। तो क्या बन गया आपका, अल्केन बन गया। इस पे फोकस करना है आपको, ठीक। और इसमें, इसमें इंटरमीडिएट क्या बन रहा है, कार्ब एनायन। क्या बन रहा है इंटरमीडिएट, कार्ब एनायन, ठीक है। कार्बोकैटायन, कार्बेनायन, फ्री रेडिकल, ये इंटरमीडिएट होते हैं ना, कार्ब एनायन बन रहा है। वुर्ज रिएक्शन और कोल्बेज में फ्री रेडिकल बना करता था, ठीक है। अभी तक कार्बोकैटायन कहीं बना है क्या? नहीं बना। हम्म, समझ गए। ये होती है सिंपल मैकेनिज्म। आगे बढ़े, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखेंगे। पहला, formation of carbanion is RDS. Formation of carbanion is rate determining step. Intermediate बनना आरडीएस होता है, ठीक है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। दूसरा पॉइंट, रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन या रेट ऑफ रिएक्शन या रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन किस बात पे डिपेंड करता है? Carboxylation is directly proportional to stability, stability of C negative या स्टेबिलिटी ऑफ कार्ब एनायन। जैसे मान लो आपसे क्वेश्चन पूछ लिया, एक क्वेश्चन खत्म ही कर देते हैं यहां पे इस कॉन्सेप्ट को। Compare, compare rate of, compare rate of decarboxylation, decarboxylation, rate of decarboxylation आपको कंपेयर करानी है, किसकी? ध्यान से देखना। एक है मेरे पास ये, एक है मेरे पास ये, और एक है मेरे पास ये। कैसे कंपेयर कराओगे आप? क्या करो, इस CO2 को हटा दो, CO2 जिस कार्बन से कनेक्टेड है यहां पर एनायन बना लो। क्यों? H हटेगा, O नेगेटिव आएगा, वो बॉन्ड में कन्वर्ट होके R नेगेटिव बना देगा, तो इसका एनायन ये बनेगा। ये CO2 हटाओ, इस कार्बन पे एनायन बना लो, ठीक है, तो इसका ये बनेगा। ये CO2 हटाओ यहां से, मतलब ये COH ग्रुप हटाओ, इस पे एनायन बना लो, तो ऐसा दिखेगा। देखो ये क्या है? वन डिग्री एनायन, ये टू डिग्री एनायन, ये थ्री डिग्री एनायन। स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा होती है? वन डिग्री की ज्यादा होती है, तो इनकी स्टेबिलिटी ज्यादा है एनायन की बात करें तो, है ना, स्टेबिलिटी ज्यादा एनायन में तो प्लस आई के इनवर्सली होता है ना, मतलब रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन ये आएगा आंसर। क्लियर है? बिल्कुल ऐसे करना है आपको। एनायन की बेटा स्टेबिलिटी चेक कर लेना, अगर एनायन स्टेबल है तो रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन ज्यादा है। ठीक है, चलें आगे। वेरी गुड, नोट करते जाना इसको, है ना, कर लिया। चलो भाई कुछ प्रैक्टिस कर रहे हैं। देखो सवाल तो आपको साथ साथ करवा देंगे ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। क्या करना है सोडा लाइम में, क्या करना है? एसिड दे रखे हैं, एसिड दे रखे तो क्या उड़ा देना? सीओ टू उड़ा देना। क्या उड़ा देना? सीओ टू उड़ा देना। क्या उड़ा देना? सीओ टू उड़ा देना। आंसर आ गया एक दो तीन, मतलब एक कार्बन कम का अल्केन बनता है, एक कार्बन कम का अल्केन बनता है। ठीक है, यहां क्या आ जाएगा? पीएचएच, मतलब बेंजीन बोलते हैं इसको। ठीक है, बेंजीन बन जाएगी। अगला देखो, यहां क्या आ जाएगा? पीएचसीएच थ्री, क्या बन जाएगा? टॉलुइन। पीएचसीएच थ्री क्या होता है? टॉलुइन होता है। ऐसा होता है। ठीक है, बहुत आसान है, सीओ टू उड़ा देना। ठीक, अगली रिएक्शन बेटा अल्काइल हैलाइड से बना लो। अल्काइल हैलाइड से, जैसे एक तो वुर्ट्ज रिएक्शन भी अल्काइल हैलाइड वाली थी, कुछ और रिएक्शन अल्काइल हैलाइड वाली होती है, जैसे Zn in presence of H plus, क्या करो, आर एक्स दिया है Zn एसिडिक कंडीशन में, Zn एसिडिक कंडीशन में, ये आपको क्या देता है पता है? Zn H प्लस क्या देता है आपको? H टू देता है, ये समझ लो। मेटल प्लस एसिड क्या देगा? सॉल्ट प्लस एच टू देगा ना, तो H टू देगा। तो आपको क्या करना है, ये बॉन्ड तोड़ना है, किससे? H और H से। क्या बन जाएगा? आर एच बन जाएगा। डायरेक्ट मेथड क्या है डीएम इसका, कितना आसान है देखो, डायरेक्ट मेथड डीएम बेटा ऐसा है, आर एक्स से क्या बनाना है? आर एच। तो ध्यान से देखो क्या हो रहा है यहां पर, एक्स को हटा के क्या लगा देना? एच। एक्स हटा के क्या लगा देना? एच। सिंपल है, सवाल करा दूं एक, देखो C H three C H two C L, क्या करोगे? जेड एन एच प्लस जैसे ही आपको देखे मेटल एसिड, यहां से सी एल हटा दो, क्या लगा दो? C H three C H two और एच लगा दो, जिसको तुम क्या लिख सकते हो? इथेन लिख सकते हो ना। मतलब हेलोजन हटाओ एच लगाओ, हेलोजन हटाओ एच लगाओ, सिंपल है। ठीक है, आगे बढ़े। अगला है from L A H, S B H and T P T H, इनके फुल फॉर्म लिख लो पहले। एल ए एच का नाम है बेटा lithium aluminium hydride, lithium aluminium हाइड्राइड, ठीक है, इसको L I A L H four इसका फॉर्मूला होता है, एल एच तो शॉर्ट फॉर्म है, formula L I L H four है। एस बी एच का फुल फॉर्म है sodium borohydride, sodium boro hydride बोलते हैं बेटा इसको। क्या लिखेंगे? N A B H four. TPTH होता है triphenyl, triphenyl tin hydride, tin hydride क्या होता है? Triphenyl P H three S N H, tin hydride ऐसा होता है। और बेटा ये सभी, ये हो या ये हो या ये हो, ये होते हैं source of H minus, source of H negative. अब आपको बस अल्काइल हैलाइड ध्यान रखनी होगी कि कौन सी अल्काइल हैलाइड के साथ कौन सा रिएजेंट यूज करते हैं, बस ये आपको याद रखना होगा। पहले आप इनके फुल फॉर्म वगैरह लिख लो। ये सभी क्या देते हैं? एच माइनस देते हैं। यहाँ हैलाइड जो हाइड्राइड एच है ना, हाइड्राइड के फॉर्म में होता है इन सभी जगह, ठीक है, एच माइनस के फॉर्म में, क्योंकि एच माइनस का सोर्स है ये तीनों, ठीक, समझ गए। अब मैं आपको एक काम करता हूं, इनके बारे में बता देता हूं कि क्या क्या याद रखना है आपको इसमें, ठीक है, ध्यान से देखना। अगर तुम्हारा वन डिग्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। अगर तुम्हारा वन डिग्री आर एक्स है, ठीक, टू डिग्री आर एक्स है और थ्री डिग्री आर एक्स है, वन डिग्री आर एक्स मतलब one degree halide, two degree halide, three degree halide. One degree R X से आर एच बनेगा, इसमें भी आर एच बनेगा और इसमें अल्कीन बनेगी, मतलब इनमें अल्केन बनेगा, ठीक है, और इसमें अल्कीन बनेगी। ये कौन करेगा? ये करेगा पहला वाला एल ए एच, ये काम करेगा। वन डिग्री आर एक्स से आर एच, कुछ नहीं करना, एक्स हटा के एच लगाना है, कुछ रिएक्शन में कुछ नहीं करना, एच हटा के एक्स लगा देना। थ्री डिग्री वाला आपका अल्कीन बनाएगा, वन डिग्री टू डिग्री क्या करेगा आपका अल्केन बनाएगा। कैसे, ध्यान से देखना। मैंने ऐसा ले लिया C H three C H two C L, क्या लिखा है यहां पर? एल ए एच। ये क्वेश्चन बता रहा हूं मैं आपको, है ना। बताओ जरा क्या करोगे, ये सी एल हटा दोगे, क्या लगा दोगे यहां, एच लगा दोगे, तो C H three C H two H. देखो सी एल हटा के क्या लगा दिया, एच। करना आपको पता है कैसे करना है ना। अगर मान लो टू डिग्री आ गया, ऐसा आ गया बी आर, और आपने इसकी एल एच कराई, तो क्या करोगे, बी आर हटा के क्या लगा दोगे, एच लगा दोगे, ठीक है, मतलब प्रोपेन बन गया एक तरीके से। ये क्या बन गया था, ईथेन बन गया, ठीक, सिंपल रिएक्शन है। अगर तुमने यहां पर थ्री डिग्री ले लिया, अगर तुमने यहां पर थ्री डिग्री ले लिया, यहां पर ले लिया सपोज ऐसा, और इसकी तुम एलएच करा रहे हो, ध्यान से देखना, इसकी तुम एलएच करा रहे हो, ये वन डिग्री है, ये टू डिग्री है, थ्री डिग्री, तो थ्री डिग्री पता क्या करता है, इस सीएल के रेस्पेक्ट में इस कार्बन पर, ध्यान से देखना जरा है ना, इस सीएल के रेस्पेक्ट में ये कार्बन पर क्या लगा है, हेलोजन, ध्यान से देखना हेलोजन। ये क्या करेगा, अपने पास वाले कार्बन से इधर से, ये तीनों ही सेम है, यहां से एच बाहर करवाएगा और ये क्या निकाल देगा, एचसीएल निकाल देगा, तो डबल बॉन्ड यहां आ जाएगा, जिसको मैं ऐसे लिख सकता हूं। तो एलएच क्या करता है, अगर थ्री डिग्री है तो वो सीएल को रिप्लेस नहीं करता, वो एचसीएल को निकाल देता है, ठीक है, इस तरीके से बनता है। ये किसकी कहानी है, एलएच की। अब मैं आपको बताता हूं एसबीएच की कहानी, देखना, इसी में ही मैं दो नंबर करके और यहां पर एसबीएच कर देता हूं। एसबीएच क्या करता है, वन डिग्री के साथ नो रिएक्शन, वन डिग्री के साथ कोई रिएक्शन नहीं देता, और टू डिग्री थ्री डिग्री के साथ बना देता है अल्केन। ये आपको याद रखने पड़ेंगे, क्यों, कुछ रिड्यूसिंग एजेंट के फंक्शन याद होने चाहिए, ठीक है। टू डिग्री और थ्री डिग्री के साथ क्या देता है, अल्केन। जैसे पहली रिएक्शन अगर मैं लिखूंगा, यहां एसबीएच कर देता हूं मैं, यहां मैंने सीएल लिया, तो आप लिखोगे no reaction, one degree reaction नहीं देता, ठीक। टू डिग्री वाला रिएक्शन देगा, थ्री डिग्री वाला ये वाली नहीं देगा एसबीएच में, अल्केन बनाएगा। तो एसबीएच क्या करता है, ये सीएल हटा के यहां भी अल्केन बना देगा एच, जिसका मतलब आइसोब्यूटेन होता है, ऐसा दिख रहा है, सही है। अगर एसबीएच ले लिया तो वन डिग्री के साथ कोई रिएक्शन नहीं, क्योंकि बहुत ही मतलब एलएच तो अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है, एसबीएच उससे कमजोर होता है। वन डिग्री आरएक्स से no reaction, two degree RX से अल्केन बन जाएगा, थ्री डिग्री से अल्केन बन जाएगा। ये कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं। अगर वन डिग्री दिया है तो सीएल हटेगा ही नहीं, नो रिएक्शन। अगर यहां दिया है तो बीआर हट जाएगा, ये टू डिग्री है, ये थ्री डिग्री है ना, ये वन डिग्री, ये टू डिग्री, ये three degree, two degree three degree same type की रिएक्शन देते हैं इसमें, ठीक। नोट कर लो इसे, एक लास्ट तीसरा और बता देता हूं, चलें आगे, इसको कॉपी कर लेते हैं। और अब आप देखो जरा, अगर यहां मैंने तीसरे नंबर का ले लिया, थर्ड नंबर का क्या है आपका, टीपीटीएच, ट्राइफिनाइल टिन हाइड्राइड, तो ये सभी को क्या कर देता है, अल्केन बना देता है सभी में ही, ठीक है। ये वन डिग्री को भी कर देता है, टू डिग्री को भी कर देता है, थ्री डिग्री को भी, अल्केन तक, ठीक है। तो इसमें सारी रिएक्शन करा देना।
टीपीटीएच। तो यहाँ क्या आ जाएगा? C H three C H two H आ जाएगा, जिसको मैं क्या लिख सकता हूँ? C H three C H three. और बाकी टू डिग्री थ्री डिग्री तो सेम रहेंगी, देख लो आप। तो टीपीटीएच क्या करता है? सारे को ही रिड्यूस कर देता है, ये one degree two degree three degree को आरएच में। क्लियर? चलें आगे, वेरी गुड। अगला है बेटा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, लास्ट रिएक्शन और है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या होता है डिटेल में तो हम आगे पढ़ेंगे ट्वेल्थ क्लास में, लेकिन थोड़ा बेसिक समझ लेते हैं। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट एक बहुत ही वर्सेटाइल रिएजेंट है, सब कुछ कर लेता है ये, ठीक है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट होता है R minus M G X, ऐसा, ठीक। इसकी रिएक्शन अगर मैं H प्लस के साथ कराऊं तो ये R माइनस इस H प्लस को ले जाकर क्या बना लेता है? आर एच बना लेता है, ठीक। अब ये H प्लस आएगा कहां से? ये H प्लस आएगा वाटर से, तो H प्लस और OH माइनस होगा, तो ये यहां तो देखो प्लस होगा, ऐसा दिखता ही है ना। तो R माइनस H प्लस ले जाता है और M G X O H ले जाता है, तो ऐसा दिखेगा M G O H और X। बाई प्रोडक्ट से मतलब नहीं है, मेन प्रोडक्ट से मतलब है। क्या हो रहा है यहां पर? क्या हो रहा है यहां पर? आर एच बन रहा है, ठीक है, ऐसा होता है। अब मैं इसकी बहुत सारी रिएक्शन लिख देता हूं। देखो मेरे पास दिया है R माइनस एम जी एक्स, ठीक है, मैं इसकी रिएक्शन करा रहा हूं एल्कोहल के साथ, मैं इसकी रिएक्शन करा रहा हूं एसिड के साथ, मैं इसकी रिएक्शन करा रहा हूं पानी के साथ, मैं इसकी रिएक्शन करा रहा हूं अमोनिया के साथ, ठीक है। तो ये सभी के सभी पता है क्या करते हैं? H प्लस देते हैं। ये सभी के सभी क्या करते हैं? सोर्स ऑफ H प्लस हैं, ये सभी के सभी H प्लस देते हैं, ये सभी H प्लस देते हैं। तो R माइनस क्या करेगा? H प्लस लेके क्या बना लेगा? RH। बाई प्रोडक्ट से हमें मतलब है ही नहीं, मेन प्रोडक्ट बना लो। ये सभी के सभी क्या करते हैं? RH। मतलब ऐसे कंपाउंड, ऐसे कंपाउंड जो H प्लस को रिलीज करते हैं वो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन करके अल्केन बना देते हैं, ठीक है, बात समझ गए? तो ये कहानी है इसकी। क्लियर है एकदम धुआंधार, बहुत बढ़िया। तो आप ये सारी रिएक्शन एक बार रिवाइज कर लेना। अब आपको क्या करना है, रिएजेंट का फंक्शन भी लिखना है, ठीक है। मैंने आपको लास्ट टाइम पे सिखा दिया था कैसे करना है। एक आपको पेज लेना है, उस पेज में पार्टीशन करना है, इस तरफ रिएजेंट लिखो, इस तरफ उसका फंक्शन लिखो। जैसे आज की रिएक्शन का कैसे लिखोगे, वुर्ज रिएक्शन आर एक्स से आर आर बनाता है, कोरे हाउस अनसिमेट्रिकल के यूज करते हैं, R X plus R dash X से आर आर बनाता है ऐसे। जैसे अभी ये L H S B H वाले हैं, ये तो मैंने ये तो मैंने ही लिख दी है ऑलरेडी। पेज बनाओ, एल एच क्या करता है, वन डिग्री को अल्केन में, टू डिग्री को अल्केन में, थ्री डिग्री को अल्कीन में, ऐसा। तो इस तरीके से आप बनाते जाओ। रिएजेंट याद रखना बहुत जरूरी है। जैसे मान लो आपका सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन है, ठीक है, तो एसिड से क्या बनाता है, अल्केन। तो जो मैंने आपको डायरेक्ट मेथड बताया ना, वो लिखा करो आप। जो मैं बोल रहा हूं ना आपसे, रिएजेंट उसका फंक्शन, डायरेक्ट मेथड वाला कि कैसे करना है आपको, ठीक है, क्लियर है एकदम। चलो तो जाते जाते मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं। ये बात बहुत दिनों से मेरे दिल में थी और मैं आपसे कहना चाह रहा था।
लेकिन कह नहीं पा रहा था, आज मैं बोल देता हूँ। अल्केन की हमारी मेथड ऑफ प्रिपरेशन खत्म हो गई। नेक्स्ट टर्न पे हम अल्केन की प्रॉपर्टीज को कवर करेंगे, ठीक है। आप यहाँ पर आए, आप लोगों को बहुत बड़ा वाला थैंक यू, ठीक है। बढ़िया तरीके से आप नोट्स बनाते जाओ, रिएक्शन आपको सारी कवर कराएँगे। देखो कई लोग इसमें Clemmensen, Wolff Kishner, H I red phosphorus सब पढ़ाते हैं, मैं उसको कार्बोनाइल में पढ़ाता हूं, ठीक है। एनसीईआरटी की रिएक्शन तो मैंने आपको कवर करा ही दी, साथ में कुछ एडिशनल रिएक्शन भी इंपॉर्टेंट वाली बता दी, ठीक है। आप उठा के देखोगे एनसीईआरटी, आपको सारी रिएक्शन कवर होती हुई नजर आएँगी। तो ये तो मान लो कि एनसीईआरटी तो मैं आपको पैरेलली साथ में कराते ही जा रहा हूं, ठीक है। आपको अलग से एनसीईआरटी रीड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी मेरे लेक्चर अगर देख लिए तो, क्योंकि मुझे पता ही है कि मैंने एनसीईआरटी की भी रिएक्शन डाल रखी है। तो आपको एडिशनल कुछ नहीं करना, लेक्चर अच्छे से देखो, इसमें एनसीईआरटी तो मिलेगी ही, साथ में आपको एक्स्ट्रा भी मिलेगा चीजें जो इंपॉर्टेंट होती हैं जेईई मेन जेईई एडवांस के लिए, ठीक है। क्लियर है। नीट के लिए तो एनसीईआरटी काफी होती है, तो वो तो कवर हो ही रही है, साथ में कुछ एडिशनल रिएक्शन जैसे एनसीईआरटी में ट्राइफेनाइल टिन हाइड्राइड नहीं दे रखा है, ठीक है, एसबीएच के बारे में यहां नहीं दे रखा है अल्केन में, तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि इस टाइप की रिएक्शन भी मैं आपको साथ में कवर कराते जाऊंगा, क्योंकि हमें तो क्वेश्चन करने से मतलब है ना, ऐसा भी पढ़ना क्या पढ़ना कि क्वेश्चन ही ना बने, ठीक है ना। पता चला दो दो घंटे पढ़े जा रहे हो, सवाल बन नहीं रहे, तो इस ऐसी पढ़ाई का कोई मतलब नहीं है। बात समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं, ठीक है। तो कहानी क्या है, बॉटम लाइन क्या है, लेक्चर को बहुत अच्छे से आपको देखना है, नोट्स आपको प्रॉपर बनाने हैं, आपको कहीं से कमी महसूस नहीं होगी ऑर्गेनिक में, ठीक है। इतना तो मेरा वादा है आप लोगों से, ठीक। क्वेश्चन आपसे सारे बनेंगे, कोई क्वेश्चन छूटेगा नहीं। बस ये हो सकता है कि कुछ पर्टिकुलर बुक्स में भी अल्केन में आपको क्लेमेंसन रिडक्शन दे देंगे, तो आप बोलोगे सर आपने तो ये पढ़ा ही नहीं है, इसलिए मैं पहले ही क्लियर कर रहा हूं, है ना, क्योंकि ये हर साल होता है, क्योंकि बच्चों को पता नहीं चलता ना कि कौन सी रिएक्शन कहाँ है। तो मैं आपको बता रहा हूं, जितना मैंने अल्केन पढ़ा दिया इतना अल्केन में सफिशियंट है। अगर आप कभी उस टाइप की चीजें फेस करोगे सर ये तो नया नई रिएक्शन दिख रही है, तो बेटा वो रिएक्शन कहीं ना कहीं आगे चैप्टर में कवर होगी, ठीक है। उस रिएक्शन में आप गोला मार लो, रख लो उसको, गोला मार के रख लो, जब आपकी ऑर्गेनिक बढ़ती जाएगी आगे तो आप देखना वो मिल जाएगा आपको कहीं ना कहीं, ठीक है। रिएक्शन कोई छुड़वाएँगे नहीं, बस कुछ रिएक्शन हम आगे पढ़ाते हैं, कोई उसको अल्केन में पढ़ा देता है, बस इतना कहना है मेरा, ठीक है। और रिएक्शन मैकेनिज्म नाम से कोई चीज है ही नहीं भाई, वो तो अपने अपने तरीके होते हैं पढ़ाने के लोगों के, मतलब टीचर्स अपने अपने तरीके से पढ़ाता है, सभी अपने तरीके से पढ़ाते हैं। तो मैं आपको रिएक्शन मैकेनिज्म अलग से टॉपिक वाला नहीं, मैंने जीओसी में सारा कवर करा दिया आपको, रिएक्शन मैकेनिज्म से लेकर सारी चीजें। जीओसी के जितने लेक्चर मेरे आए हैं उसमें सारी रिएक्शन मैकेनिज्म कवर है एक्सेप्ट कार्बीन, नाइट्रीन, बेंजाइन, वो मैं आगे बढ़ाता हूं रिएक्शन में। तो आपको अलग से टेंशन नहीं लेनी कि सर रिएक्शन मैकेनिज्म कब होगा, रिएक्शन मैकेनिज्म जैसा कोई चीज होता नहीं है। जीओसी में ही हमने रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ लिया है। कुछ स्पेशल बुक उसको अलग टॉपिक से पढ़ाते हैं, मतलब, अ, लिखते हैं कि रिएक्शन मैकेनिज्म एक अलग से टॉपिक हो गया, कुछ टीचर अलग से पढ़ा देते हैं रिएक्शन मैकेनिज्म, कोई जीओसी 1 2 3 करके पढ़ाता है। जितने लेक्चर हमारे जीओसी के आपके सामने हैं उसमें आपकी जीओसी रिएक्शन मैकेनिज्म सारी चीजें टाइप ऑफ रिएक्शन सब कवर हो चुकी हैं।
अब कुछ चीजें बची हैं तो वो हम आगे पढ़ा देंगे आपको, ठीक। कोई चीज छूटेगी नहीं, बस इतना भरोसा रखो, ठीक है। मान लो कोई तुमसे कह रहा है कि अरे उन्होंने तो रिएक्शन मैकेनिज्म ही नहीं पढ़ाई है, तो ये उनसे बोल देना जीओसी में सब कवर हो चुका है हमारा, ठीक है। अलग से कोई ऐसा नहीं कि अलग से हेडिंग डलवाएंगे रिएक्शन मैकेनिज्म तो तुम्हें लगेगा कि हाँ अब चालू हुआ है। जीओसी में मैंने आपको सारा करा दिया है, ठीक। अब आप चैप्टर पे आ गए हो, अल्केन में जितनी रिएक्शन जितना मैं कराते जा रहा हूं आप उतना करते हैं, थोड़ा तो भरोसा रखो हमारे ऊपर यार, ठीक है। इतनी मेहनत कर रहे हैं, थोड़ा तो भरोसा रखो। तो सारी चीजें आएंगी, सही समय पर आएंगी हमारे हिसाब से, ठीक है। तो आप जितना आता जा रहा है उतना अच्छे से पढ़ते जाओ और इससे इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन बनाते जाओ, काम हो जाएगा, ठीक। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.